नमस्कार दोस्तों, OCN Network में आपका स्वागत है। मैं हूं Omkar Chaudhary और कई दिन से आप लोग ये बार-बार आग्रह कर रहे थे कि bhau torsekar को लाइए। भाऊ थोड़ा सा समय के लिए गांव चले गए थे, मुंबई वापस लौटे हैं। कुछ नेट की प्रॉब्लम थी, इसलिए पिछले दो तीन दिन तो हम लोग जुड़ नहीं पाए। आज जुड़ गए हैं तो भाऊ से अ, सीधे आपकी मुलाकात मैं करा देता हूं। भाऊ, आपका बहुत अभिनंदन, बहुत स्वागत, नमस्कार।
नमस्कार।
नमस्कार भाऊ। राहुल गांधी बड़ी सुर्खियां बटोर रहे हैं एक मीडिया के खास वर्ग में, और जिस तरह के वो भाषण दे रहे हैं बहुत ड्रामेटिक अंदाज में, पार्लियामेंट के बाहर भी ना कोई नियम मानते हैं, ना कायदे मानते हैं, ना सदन की गरिमा का कुछ ख्याल है। बाहर भी कई तरह के बयान, ट्विटरबाजी तो उनकी चलती ही रहती है। तो मेरे मन में एक सवाल आया और मैं आपसे ही ये पूछना चाहता हूं कि राहुल गांधी को आप नेता बेहतर मानते हैं या अभिनेता बेहतर मानते हैं?
नहीं, मैं उनको नेता भी नहीं मानता, अभिनेता भी नहीं मानता। लेकिन देखिए, जो स्टोरी होती है, कथा होती है, उसमें हर पात्र की एक अहमियत होती है, एक किरदार जो होता है उसकी अहमियत होती है। तो जो राजनीति चल रही है उसमें उनका एक, इनकी एक अहमियत है, उसका महत्व है। हम जब मानते हैं कि अगर राहुल गांधी नहीं होते तो राजनीति में क्या होता, पिछले आठ दस साल आप कल्पना कीजिए,
जी।
बड़ी रुचिहीन हो जाती राजनीति। हम अगर राहुल नहीं होते तो हंसते किस पर,
<laughs>
हम हंसते किस पर बोलो? इतना बड़ा सोशल मीडिया चल रहा है, वो किसका मजाक उड़ाते?
जी।
तो ये अहमियत है उनकी। हमको ये समझना पड़ेगा कि आज की राजनीति में राहुल अगर नहीं रहे तो करेंगे क्या, हम लोग क्या करेंगे? पूरे इतने चैनल चल रहे हैं, उनके पास क्या रहेगा? हमारे मराठी में एक बड़े तिरकस कसम के पत्रकार थे, उनका भी नाम भाऊ था, भाऊ उपाध्याय, सोशलिस्ट विचारों से लोहियावादी सोशलिस्ट थे।
जी।
तो इन्होंने एक बार मजाक में लिखा था कि अगर हिंदी फिल्मों में गाने ही नहीं होते तो विविध भारती बजाता क्या, रेडियो सिलोन बजाता क्या?
<laughs>
तो सोच लो, अगर राहुल गांधी नहीं होते पिछले दस साल में, पंद्रह साल में राजनीति में, तो हम क्या करते? इतने सब चैनल किस पर चर्चा करते, डिबेट करते? तो ये राहुल की अहमियत है आज की राजनीति में, और उसके लिए मैं उनको मानता हूं कि उनकी जरूरी थी।
और दूसरी बात एक होती है कि जो स्टोरी होती है, कथा होती है, नाटक होता है, सिनेमा होता है, तो उसमें अगर कोई मजाक करने वाला ना हो, कोई कॉमेडी करने वाला ना हो, कोई विलन ना हो, तो कथा क्या होगी?
जी।
जिंदगी अब सीधी सादी हो जाए तो आप जल्दी मर जाओगे यार।
<laughs>
कुछ तो गड़बड़ होनी चाहिए। तो गड़बड़ करने की जिम्मेदारी उन्होंने उठाई है, तो वो बहुत बड़ा योगदान है राजनीति, भारत की राजनीति में उनका बड़ा योगदान है। अब इनके परदादा ने जितनी जमीन चाइना को दे दी 62 में, उसका तो इनको पता नहीं, या पता है फिर भी नहीं बोलना चाहते, और रोज उठकर मोदी ने जमीन दे दी, मोदी ने जमीन दे दी बोली।
जी।
मुझे याद है शायद महावीर त्यागी या कोई थे जनसंघ के उस समय, तो ये सवाल जब पार्लियामेंट में आया था तब नेहरू ने जवाब दिया था, उधर तो आ, घास का पत्ता, पत्ता भी नहीं खिलता, उगता, तो जाने से क्या फर्क पड़ता है।
जी।
तो महावीर त्यागी ने बोला था आपके सर पर भी बाल नहीं उगते, वो भी दे दो चाइना को। अब ये तो इनको मालूम नहीं है अपने परदादा के बारे में पार्लियामेंट में ही क्या बोला गया। तो काल वो जोरों जोरों से बोल रहे थे तो चलेगा, लेकिन क्योंकि उस समय की जरूर जरूरत भी है। ऐसा कोई अगर पार्लियामेंट में ना होगा तो पूरा राजनीति जो है वो रुचिहीन हो जाएगी। फिर तो हमको अधीर रंजन चौधरी पर निर्भर होना पड़ेगा।
रामदास अठावले भी हैं भाऊ।
और रामदास आठवले, लेकिन वो तो क्या होता है कि हम कुछ पकाते हैं घर में तो जितना नमक डालते हैं उतने ही है।
<laughs>
ये तो हर दिन चल रहा है यार, राहुल गांधी का हर दिन चल रहा है। आठवले हफ्ते में 10-15 दिन में एक बार होते तो उसमें मजा होता है, लेकिन आप बार बार मजाक की बात करते रहो तो देखिए उससे मीडिया भी रुचिहीन होता जा रहा है।
ओकेशनली, ओकेशनली करते हैं वो। जी जी।
अब यूट्यूब हो, हम जैसे वीडियो बनाते हैं उसको जो एक श्रोता मिल रहा है, अप, अपनी एक डिजिटल में एक अहमियत बन गई है। यूट्यूब चैनल इतने सारे हो गए और लोग अपना डेटा खर्च करके देखते हैं, जिससे सस्ता टीवी चैनल पर देखने को मिलता है, फिर भी उनकी टीआरपी कम हो रही है।
बिल्कुल।
और हमारे जैसे टीआरपी जो कुछ है हमारे लिए, कोई सत्तर हजार देखता है, पचास हजार, दो लाख देखता है, तो हमारी अहमियत बढ़ रही है मीडिया में, जो हम एक्चुअली मीडिया हाउस नहीं है।
सही। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये खुद तो खत्म हो रही है, लेकिन मीडिया भी, मेनलाइन मीडिया जो है उसका भट्टा बैठाने का काम कर रहे हैं।
लेकिन फिर भी मैं मानता हूं कि उनकी जरूरत है, क्योंकि जो बीजेपी की राजनीति है उसमें राहुल की अहमियत बहुत है। मोदी और शाह की रणनीति में राहुल गांधी की बड़ी अहमियत है। एक, एक बार समझो नड्डा नहीं रह गए तो चलेगा, देवेंद्र फडणवीस, धर्मेंद्र प्रधान है या और कोई बीजेपी के लोग है, वो नहीं रह गए तो चलेगा, लेकिन राहुल गांधी तो चाहिए भाई, नहीं तो
भाव इसको इसको थोड़ा विस्तार से समझाइए हमारे दर्शकों को कि राहुल गांधी की इतनी अहमियत क्यों है मोदी और शाह के लिए।
नहीं। बिल्कुल आ, आप, मैं ये सोचता रहता हूँ कि मैंने उस पर एक्चुअली एक वीडियो बनाया, कल डाल दूंगा, कि मराठी में है, कि अगर राहुल गांधी नहीं होते तो मोदी के लिए काम आसान नहीं होता।
जी जी।
कपिल सिब्बल है या मनीष तिवारी है, या वो अप, अपने दिमाग से काम करते और सरकार को ऐसे तलवार पर रखते वो लोग, उनकी बुद्धि उनके पास है। लेकिन जब इनको राहुल गांधी की लाइन टो करनी है तो अप, अपनी बुद्धि वो चला नहीं सकते ना, इसलिए सरकार का काम आसान बन जाता है।
जी।
तो मोदी शाह की जो रणनीति है उसमें राहुल की अहमियत बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है। नहीं तो असल राजनीतिज्ञ जो सामने बैठे हैं, अब एक बात आप देखिए, 2018 में एक चुनाव के पहले एक साल पहली बार अविश्वास प्रस्ताव आ गया, और वो भी किसने लाया?
जी जी।
कांग्रेस ने नहीं लाया, टीडीपी ने लाया था। अब वो प्रस्ताव के लिए उनके जो पार्टी के लीडर थे वो एक 70 मिनट या कुछ बोले, और वो पूरा आंध्र पर बोले, आंध्र की जो राजधानी है उसको पैसा देना था, ये अमरावती वगैरह वगैरह। उसके बाद उस सब्जेक्ट पर 2 दिन में कोई कुछ नहीं बोला, सब अपना अपना बातें बोलते गए। लेकिन उसके बाद जो राजनीति थी वो पूरी की पूरी राहुल के पास चली गई। उन्होंने राफेल निकाला उस वक्त, तो राफेल, चौकीदार चोर है, अनिल अंबानी, ये इतना होते गया कि जो इशू ही नहीं था और उस पर चुनाव हो गए, और मोदी जो तो आराम से निकल गए उसमें से, क्योंकि इशू ही नहीं था।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अब इसका श्रेय हम मोदी को नहीं दे सकते, इसका पूरा जो श्रेय है, क्रेडिट है, वो तो राहुल गांधी का है ना।
बिल्कुल।
अगर राहुल गांधी ने ईवीएम और राफेल के तरफ अगर राजनीति का मोड़ नहीं घुमाया होता तो बहुत सारे सवाल है उस पर मोदी जी का अपयश सामने लाया जाता। हाँ ठीक है, आपने बोला भाई, आप बोल रहे कि 10 करोड़ लोगों को हमने गैस दिया, असल में तो 6 करोड़ लोगों को मिला है, तो 2 करोड़ लोगों को डिलीवरी नहीं हुई, इस पर मोदी जी को जवाब देना पड़ता।
लेकिन उन्होंने ये सवाल नहीं किया, बिजली कितने घर पहुंची इस पर नहीं हुआ, जनधन अकाउंट पर नहीं हुआ, अलग अलग जो गवर्नमेंट की स्कीम थी मोदी जी की, हाँ वो बहुत लेवल पर सक्सेस हुई, लेकिन उसमें भी कुछ अनसक्सेस तो है, फेलियर तो है, उस पर चर्चा हो जाती ना, उस पर तो चर्चा ही नहीं हुई। इसलिए मोदी जी के लिए चुनाव आसान किसने किया?
जी जी।
राहुल जी ने किया है। तो इसलिए मैं मानता हूं कि मोदी और शाह की जो सक्सेस स्टोरी है उसमें राहुल की अहमियत बहुत बड़ी है, क्योंकि असल इश्यू सामने आए लाए ही नहीं जाते। और जब तक राहुल गांधी है तब तक लद्दाख पर बोलते रहेंगे और आम आदमी बोलेगा लद्दाख का मामला तो हमारा है ही नहीं। किसान की बात ले लो, अभी किसान का आंदोलन चालू है, वो तो लोगों को लोगों का मामला है ही नहीं। ये पंजाब या हरियाणा के कुछ लोग हैं, बाकी देश में तो मामला है नहीं। आगे चलकर जब इस पर चुनाव होने वाले हैं तब आप क्या जवाब दोगे?
सही कह रहे हैं।
आपने क्या किया है? तो हमने आंदोलन किया है। जब निगेटिव होता है आपके पास अल्टरनेटिव होना चाहिए कि भाई अब देखिए उधर उत्तराखंड में जो हुआ है त्राही त्राही हो गया।
जी जी।
अब जो देखिए उधर आप जाके बोलेगा आपने क्या किया, गवर्नमेंट क्या कर रही है? हाँ, किसी को भाई जो डिजास्टर मैनेजमेंट लोग है उन्होंने जाके आईटीबीपी के लोगों ने कोई डूबने वाला है उसको बाहर निकाल के बिठाया। ये बोले कि उसको तो कंबल भी नहीं दिया, उसके दर सर पर छत नहीं है। और वो बोलेगा अरे मरे मुझे मरने से बचाया है, मेरे लिए वही तो अच्छे दिन है, नहीं तो और दस तो मेरे सामने मर गए, मैं तो बच गया। और ये निगेटिव बोलेंगे। आपको सवाल पूछना चाहिए कि भाई ये डिसास्टर हुआ ही क्यों, तो ये तो सवाल नहीं पूछा जाएगा।
जी जी।
तो अगर जो सवाल नहीं है उस पर राजनीति की चर्चा चली जाए तो मोदी आसान आसानी से बीजेपी की गवर्नमेंट और मोदी निकल जाते हैं। तो इसका श्रेय मोदी को नहीं मिलता। ये पूरा का पूरा जो डाइवर्शन दे देते हैं राहुल गांधी, तो क्रेडिट उनको मिलता है। तो यही मोदी और शाह की रणनीति में राहुल गांधी की अहमियत है। वो हमेशा राहुल गांधी को चेहरा बना देना चाहती, और जब तक वो चेहरा रहेगा दूसरा चेहरा उभरेगा नहीं।
और भाऊ, ये जो इनकी आत्मविश्वास है, जो इनका, इन्होंने सीएए पर बहुत कॉन्फिडेंस के साथ झूठ बोला कि मुसलमानों की नागरिकता छिन जाएगी। इसके अलावा एमएसपी पर बोला मंडी चली जाएगी, एमएसपी छिन जाएगा, किसानों की जमीन हड़प लेंगे पूंजीपति। अभी अगर चाइना की फौज बैक कर रही है, वो वापस उल्टे पांव लौटने के लिए बाध्य की गई है, तो ये कह रहे हैं कि मोदी जी ने चीन के सामने सिर झुका दिया, जमीन उसको दे दी। जबकि रक्षा मंत्री पार्लियामेंट में कह रहे हैं कि एक इंच जमीन भी चीन को नहीं दी है और हमारी सेनाएं सक्षम हैं मातृभूमि की रक्षा करने के लिए। लेकिन जितने कॉन्फिडेंस से ये खड़े होकर के भाषण देते हैं, झूठ बोलते हैं, उस पर क्या कहेंगे भाऊ?
अरे मुझे तो राहुल गांधी का कॉन्फिडेंस बहुत पसंद आता है। मैंने जिंदगी में इतना कॉन्फिडेंट आदमी देखा ही नहीं। सचिन तेंदुलकर है, हमारे विराट कोहली है, ये जो खिलाड़ी है, गावस्कर है, डटकर खड़े रहते थे, लेकिन उनमें भी इतना कॉन्फिडेंस मैंने नहीं देखा है। या तो छह छक्के मारने वाले युवराज सिंह है, आपने उनमें इतना कॉन्फिडेंस देखा है राहुल गांधी जैसा? नहीं देखा है।
बिल्कुल नहीं देखा, बिल्कुल नहीं देखा।
तो मुझे उनका कॉन्फिडेंस बहुत पसंद आता है। और मुझे देखिए, अभी मेरी नातिन आ गई है, छह छह महीने की है, एक दो साल एक दो साल में मुझे भी नाना कहाँ गलती कर रहा है ये बताएगी वो।
<laughs>
मेरी बच्ची थी वो, समझो पैंतीस छत्तीस साल पहले मुझे भी वो गलतियां मेरी दिखाती थी, तो उसका जो कॉन्फिडेंस मैंने देखा है या और बच्चों का जो कॉन्फिडेंस मैंने देखा है, तो वो मुझे राहुल गांधी में दिखाई देता है। आपके भी पास बच्चे, आप सुनने वालों को भी मैं बोलूंगा, आपके पास कोई दो साल तीन साल पांच साल का बच्चा है जो पहली बार किंडरगार्टन केजी में जा रहा है, स्कूल में जा रहा है, तो वो कुछ सीखने सीखने के लिए जा रहा है, तो एबीसीडी पढ़ के आएगा।
सही।
और हम अगर उसका स्टडी लेने के लिए बैठ गए तो पहले क्या बात करेगा, आपको पता नहीं है, आपको नहीं समझता है। तो उसका जो कॉन्फिडेंस है कि पचास साल चालीस साल का बाप या माँ है पैंतीस साल की, उसको वो दो साल चार साल का बच्चा आपको कुछ समझता नहीं बोलता है, वो जो कॉन्फिडेंस होता है वो मुझे राहुल गांधी में दिखाई देता है कि बच्चा है लेकिन वो कुछ नया सीखता है तो उसको लगता है कि दुनिया में पहली बार वो समझ रहा है और किसी को इसका पता ही नहीं है, पहली बार।
<laughs>
तो राहुल गांधी को आप देखो, उनकी भाषा देखो, उनका बर्ताव देखो, तो आपको पता चलेगा कि उनको लगता है वो जो बात कर रहे हैं वो पहली बार किसी को समझ में आया। अभी वो बोलेंगे कि उस दिन मैंने सुना उनका कि केरल में कुछ, केरल में कहीं उनका भाषण था, तो बोले कि किसानों को, केरल के किसानों को पता ही नहीं है कानून क्या है।
जी जी।
असल में इनको पता नहीं है कानून क्या है।
<laughs>
अब जो किसान खेती करता है उसके वेस्टेड इंटरेस्ट, उसके हित संबंध क्या है, वो उसको पता नहीं हो, इनको पता है।
जी जी जी।
तो आप समझ लो क्या है। अब ये पार्टी चला रहे हैं, ये पार्टी उन्होंने 6-7 साल में डुबो दिए। 130-35 साल की पार्टी है वो इन्होंने डुबा दिए, और फिर भी बोलते हैं कि देखो हम बड़ी ताकत से काम कर रहे हैं। अब इनकी ताकत का मतलब क्या होता है वो ही जाने, हम तो नहीं जान सकते। लेकिन वो कॉन्फिडेंटली बोलते कि कांग्रेस ये करेगी, कांग्रेस वो करेगी, अगर कांग्रेस आई तो नोटबंदी पीछे ली जाएगी। अब आप पीछे लेके पुराने नोट कहां से लाएंगे?
<laughs>
अब जो एनालिस्ट है, पत्रकार है, वो उनको नहीं पूछते कि भैया आप नोटबंदी वापस लेंगे तो पुराने नोट लाएंगे कहां से, वो तो बताओ। अच्छा, इन्होंने न्याय जो लाए थे ना, हर साल में आ, हर महीने छह हजार बहत्तर हजार आपके खाते में सीधा डाल देंगे।
हाँ, बहत्तर हजार। हम्म। बिल्कुल।
तो एक पत्रकार ने इनसे नहीं पूछा भैया बिल्कुल आप डाल दो, कोई बात नहीं, पर लेकिन एक एक बात का जवाब दो कि जिस खाते में आप ये पैसा डालने वाले हो, छह करोड़ लोगों के खाते में हर महीना छह हजार या साल में बहत्तर हजार, सेवेंटी टू थाउजेंड राहुल गांधी डालने वाले थे। सवाल ये उठता है कि कौन से खाते में डालोगे?
<laughs>
क्या आपके ममनून चाचा ने खाते निकाले या आपकी दादी ने, आपके पिताजी ने ये खाते निकाले? जिस बैंक खाते में गरीबों के आप डायरेक्टली पैसा डालने वाले हैं वो वो खाते आए कहां से? वो तो जनधन अकाउंट मोदी के नहीं निकाले ना।
हाँ, किस
तो कम से कम पहले बोल दो कि मोदी ने कुछ काम नहीं किया, मोदी ने सिर्फ मैं बस छह हजार डालने वाला हूं उसके लिए खाते बनाए, कम से कम वो तो बोलो।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन कॉन्फिडेंस देखो, सीधे आपके खाते में चला जाए। तीस हजार करोड़ अंबानी के जेब में डाल दिया। अब अनिल अंबानी को पता नहीं उसके जेब में तीस हजार करोड़ आए, अब तक पता नहीं। वो तो उसने तो खुद को दिवालिया घोषित कर दिया। वो बोलता है, किसी इंटरव्यू में मैंने अनिल अंबानी का सुना कि मैं मेरी बीवी के गहने बेचकर जी रहा हूं।
हाँ, लंदन की अदालत में उसने कहा।
तो हाँ, तो उसको अनिल अंबानी को पता नहीं उसके जेब में तीस हजार करोड़ है, लेकिन राहुल गांधी को पता है।
<clears throat>
इसको बोलते हैं कॉन्फिडेंस। आप बताएं, दुनिया में ट्रंप से लेकर शी जिनपिंग तक किस, किसी के पास इतना कॉन्फिडेंस है? राहुल गांधी के पास है। वो उनको अपने जेब में क्या है पता नहीं, जेब में हाथ डालकर दिखा देते कि मेरी जेब तो फटी हुई है, और दूसरे के जेब में क्या है, तीस हजार करोड़ है, ये इनको मालूम है।
हाँ, नहीं मैंने भी नहीं देखा।
तो ये जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत देश दुनिया का आठवां नौवां अजूबा है। इनका ज्ञान जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा अजूबा है।
<laughs>
ना हम बता सकते ना हम समझ सकते। लेकिन मैं मानता हूं कि आज की राजनीति में, पर्टिकुलरली मोदी की राजनीति में और रणनीति में इनकी बड़ी अहमियत है। और मोदी इनको संभाल संभाल के इस्तेमाल करते, बिल्कुल संभाल के इस्तेमाल करते कि भाई राहुल गांधी को रोज कुछ बोलने की चीज मिले, इसकी कोशिश भी बीजेपी को करनी पड़ती है।
<laughs>
तो इसलिए मैं उसको रणनीति बोलता हूं।
और भाऊ ये जो नया जुमला कहीं से ढूंढ के लाए हैं ये हम दो हमारे दो वाला।
<laughs> ये तो उनकी दादी के समय से है, हम दो हमारे दो।
<laughs>
तो अभी हमारी उम्र के, हम उम्र के जो हो गए पचास या चालीस, चालीस साल, चालीस भी नहीं पचास साल के ऊपर रहेंगे, उनको वो जुमला मालूम होगा, क्योंकि उस समय सिक्सटी सेवेंटी एटीज के जमाने में, सिक्सटी सेवेंटी के जमाने में हम दो हमारे दो, तो फैमिली प्लानिंग की
जी जी।
परिवार नियोजन का मामला था। तो भाई लोक संख्या कंट्रोल करने के लिए दो ही बच्चे लगते हैं घर में अच्छे, ऐसा भी एक गाना बजता था उस समय।
जी जी। हाँ हाँ हाँ।
तो वो जुमला उन्होंने निकाला जो उनके दादी के समय का है। तो उसमें उनके चाचा जो थे संजय गांधी, उन्होंने इमरजेंसी में इतने लोगों की नसबंदी कर दी कि वो जुमला तो बाद हुआ, लेकिन उस मंत्रालय का नाम भी बदला गया। परिवार नियोजन जिसको हम बोलते थे उसको बाद में परिवार कल्याण विभाग बनाया गया।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो किसी ने उनको निकाल के दिया होगा, भाई ये तो पुराना है, इस्तेमाल करो। तो इनको बोलना था कि शाह हम दो का मतलब मोदी और शाह, और हमारे दो मतलब अंबानी और अदानी।
हम्म। अडानी हम्म।
तो उन्होंने बोला देश के बारे में और मोदी शाह, लेकिन वो तो कांग्रेस का मामला है।
<laughs>
कांग्रेस में है ही दो लोग, देखिए, इंदिरा जी ने कांग्रेस खत्म करने के लिए ये स्लोगन का इस्तेमाल कर किया, हम दो हमारे दो, यानी पिताजी और इंदिरा जी और उनके दो बच्चे या नात, क्या बोलते पोते, राहुल बोला संजय और राजीव।
और राजीव। हम्म।
तो उन्होंने संजय को वारिस बनाया था, उनका एक्सीडेंट हो गया हवाई जहाज गिरने के बाद, तो दूसरा हवाई जहाज उतराया और उसमें से राजीव गांधी को निकालकर वारिस बना दिया।
जी जी।
तो हम दो हमारे दो। अब उसके बाद सोनिया गांधी ने बोले हम दो हमारे दो, राजीव और सोनिया के, प्रियंका और राहुल दो, तीसरा कोई अगर होता तो कांग्रेस का अध्यक्ष बन जाता ना। अब राज खुद राहुल ने बताया कि भाई मुझे अध्यक्ष रहना नहीं है और दूसरा कोई बने तो क्यों नहीं हो रहा है, डेढ़ साल तो हो गया, निकल गया, दूसरा कोई तीसरा कोई क्यों नहीं हो रहा है, तो हम दो हमारे दो।
बिल्कुल सही।
अब इसके आगे जाकर दस साल के बाद हम सुनेंगे कि प्रियंका और राहुल के दो, हम दो हमारे दो, उनका कोई रिहान नाम का बेटा है और बच्ची है, तो वो दो रहेंगे, तीसरा कोई आ भी नहीं सकता, वो बता रहे, वो देश के बारे में नहीं बोल रहे, हमें समझना चाहिए।
मिराया।
हम लोग ना समझे, राहुल गांधी बिल्कुल सही बोलते हैं, हम हम समझ नहीं पाते। इसलिए राहुल जी जो बोल रहे हैं वो उनकी फैमिली के बारे में बोल रहे हैं और कांग्रेस के बारे में बोल रहे हैं, हम दो हमारे दो, तीसरा नहीं हो सकता। इसका मतलब कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं हो सकता, कांग्रेस के लिए दूसरा कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं हो सकता, इसलिए उन्होंने बोला है, इसलिए उन्होंने नाम लिया, नाम तो नहीं लिया अदानी अंबानी मोदी शाह, ये तो नाम नहीं लिया। तो अगर हम नहीं समझना चाहते तो ये हमारी गलती है, उनकी नहीं।
<clears throat>
वो बिल्कुल सही बोल रहे।
भाव क्या वजह है इनको बात बात में झूठ क्यों बोलना पड़ रहा है? और झूठ भी बड़ी सफाई के साथ बोलते हैं, लेकिन तुरंत पकड़े जाते हैं, एक्सपोज हो जाते हैं। लोगों का भरोसा खो दिया है, लेकिन झूठ बोलना नहीं छोड़ रहे हैं।
नहीं नहीं, वो झूठ नहीं बोलते। आप आप गलत हो, फिर मैं बोलूंगा आप ना समझो। वो कहाँ झूठ बोलते, वो बिल्कुल सच बोल रहे। देखिए, भूत जो होता है, पिशाच जो होता है, वो जिसको दिखा दिखता है उसको दिखता है ना, आपको नहीं दिखता इसका मतलब उसको नहीं दिखता है, कैसे मान लेंगे आप? देखो, कलर ब्लाइंडनेस होता है, साइंटिफिकली बोलता हूं मैं, मजाक नहीं कर रहा हूं, मैं साइंटिफिकली बोलता हूँ। हम हम नब्बे के दशक में हम एक दोस्त के घर गए थे, तो हम नया नया कलर टीवी आया था अस्सी के दशक में, तो उधर एक उनका रिश्तेदार बैठा था, वो समझ नहीं, वो बोलता था मुझे तो कलर नहीं दिखाई दे रहा है। तो मुझे अजीब लगा ये क्या बोल रहे हैं, उसके पास नया कलर टीवी आया था, तो दोस्त में उन्होंने पहले लिया था, तो हम लोग उनके घर में गए थे।
तो उनके कोई दूर के दादा वगैरह चाचा लगते थे। तो बाद में मैंने वो दोस्त से पूछा, ये तुम्हारे चाचा जो है वो ऐसे क्यों बोल रहे, ये कलर नहीं है क्यों बोल रहे? तो बोले नहीं वो तो कलर ब्लाइंड है, उनको सब ब्लैक एंड व्हाइट दिखता है, उनको कलर दिखता नहीं है।
ओके।
तो फिजिकल उनका प्रॉब्लम था। तो हम उनको गलत कैसे बोलेंगे? मैं राहुल गांधी को गलत नहीं मानूंगा। आपको जो दिखता है वो उनको दिखना चाहिए, सख्ती कैसे आप जबरदस्ती नहीं कर सकते। डेमोक्रेसी है हमारे देश में। अगर उनको पूरा का पूरा ब्लैक एंड व्हाइट दिखाई दे रहा है तो उसमें गलत क्या है? उनको दिखाई दे रहा है, आपको उनको जो दिखता है वो आपको ना दिखे, इसका मतलब वो गलत नहीं होते। अगर उनको लद्दाख में जो हुआ है वो नहीं दिखाई दे रहा है, पिशाच जो जिसको दिखाई देता है वो दिखाई देता है, दिखाई देता है, तो वो झूठ नहीं बोल रहे। आप उसको झूठ क्यों मानते हैं, मेरे समझ में नहीं आता। उनको वो दिखाई दे रहा है और वो तो बोल रहे हैं। हम, हम उनको उनकी सोच में जाकर देखें, उनके माइंडसेट में जाकर देखें, तो आपको भी कोई दिखाई देगा कि हाँ भाई चाइना ने तो पूरा दिल्ली भी ले लिया, हम तो भाग भाग कर गुजरात में आकर या मध्य प्रदेश में आकर बातें कर रहे हैं, नहीं तो दिल्ली भी चाइना को दे दिया है, बोल सकते हैं।
जी।
और चाइना का कम्युनिस्ट पार्टी का जो सेशन है वो तो हमारे पार्लियामेंट हाउस में हो रहा है, वो भी दिख सकता है ना, देखने में क्या हर्ज है।
हाँ, ये तो ये कह ही चुके थे कि चाइना 1500 किलोमीटर घुसपैठ कर चुका।
हाँ बिल्कुल। तो उन,
1500 किलोमीटर तो
नहीं देखो, मेरा ख्याल है तुलसीदास की या किसकी, जिसकी रही भावना जैसी प्रभु मूर्ति न देखी तैसी, ऐसा मैंने पढ़ा है।
मतलब
तो उस तरह वो, वो देखना चाहते हैं ना। अब कर-, राहुल गांधी तो बड़े कलाकार हैं। देखिए हम जाते हैं कहीं बड़ा पत्थर, पहाड़ का एक बड़ा पत्थर देख लेते। अब कोई औरंगाबाद में हमारे, अ, अजंठा वेरूल जो है स्कल्पचर से, तो हजारों साल से वो पत्थर खड़ा था, लेकिन कुछ कलाकार आए, उनको उस पत्थर में शिल्प दिखाई दिया, उन्होंने वो स्कल्पचर बनाया।
जी जी।
तो राहुल गांधी वैसे कलाकार हैं। हम जिसको पत्थर समझते हो वो उसमें स्कल्पचर दिखते हैं, उनको दिखाई देता है, मूर्तियां दिखाई देती है। तो कभी आगे चलकर वो सच निकलेगा। हम उनको झूठ क्यों माने, हम उनको झूठ क्यों?
<laughs> एक हास्य कवि हैं अरुण जैमिनी, वो एक चुटकुला सुनाते हैं काव्य मंचों पर बड़ी मस्ती में कि साहब लोग कहते हैं कि ये हरियाणा वाले ज्ञान क्यों नहीं लेते किसी से।
हम्म, हम्म,
तो बोला जिसने कुरुक्षेत्र में महाभारत काल में श्री कृष्ण से ज्ञान ले लिया हो वो अब आजकल के बाबाओं से थोड़ा ज्ञान लेंगे।
बिल्कुल।
तो कई बार लगता है कि ये चूंकि गांधी नेहरू परिवार से हैं, उनकी राजनीतिक विरासत को लेकर के एकमात्र दावेदार हैं। मेनका गांधी को और वरुण गांधी को तो इन्होंने कभी का निकाल दिया था घर से, तो एकमात्र जो विरासत के दावेदार हैं वो राहुल गांधी हैं और प्रियंका वाड्रा हैं। अब चूंकि नेहरू डायनेस्टी से रिलेटेड हैं, इसलिए ऐसा लगता है कि इनको किसी से ज्ञान लेने की जरूरत ही नहीं है, सारा ज्ञान इनके पास है।
नहीं नहीं वो पूरा नहीं नहीं वो तो हम हनुमान की कथा सुनते हैं ना, वो जन्म लिया वो एप्पल समझ के सूरज को खाने निकले थे। तो ये कथा अगर हम मानते हैं तो राहुल ज्ञानी ये मानने में क्या हर्ज है? उनको हर चीज का ज्ञान है, हर चीज का ज्ञान है, और उनके सामने जो है वो अज्ञानी है। पहली बात राहुल गांधी की आप समझ लो, वो एक बात मानते हैं कि मैं इतना ज्ञानी हूं कि मेरे सामने जो है वो हर एक आदमी अज्ञानी है, तो उसका ज्ञान देना जरूरी है, और ज्ञान देने से तो बढ़ता है। तो राहुल गांधी रोज ज्ञान देते इसलिए उनका ज्ञान बढ़ते गया। आप जैसे लोगों का समझने का तरीका गलत है। मैं राहुल गांधी को समझने की कोशिश कर
<laughs>
और मुझे ध्यान में आ गया कि इनके पास इतना ज्ञान है को बांटते जाते उतना बढ़ते जाता है। आप देखिए पिछले छह साल में उनका ज्ञान कितना बढ़ा है, दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा है। जितना बोलेंगे जितना बांटेंगे उतना बढ़ता जाता है, तो और बढ़ेगा और बढ़ता जाएगा।
और मुझे लगता है कि जैसा आपने कहा कि मोदी को और शाह को बहुत सूट कर रहे हैं ये, और किसी को कांग्रेस में आगे आने भी नहीं देना चाहते। ये 2019 में लोकसभा चुनाव के समय इनको कुछ आत्मज्ञान प्राप्त हुआ कि चलो इस्तीफा दे देते हैं, जिम्मेदारी लेते हुए, नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए। माँ की जगह अध्यक्ष बनाए गए थे। जैसे ही इन्होंने इस्तीफा दिया, कैप्टन अमरिंदर सिंह ने, कुछ दूसरे लोगों ने एक दो नाम उछाले कि भाई सचिन पायलट को बना दो, या इसमें ज्योतिरादित्य सिंधिया में थोड़ी संभावना दिखाई देती है, स्पार्क है, जमीन से जुड़े हुए हैं, संघर्षशील है, अच्छा रहेगा। अब आप देखिए भाऊ, ज्योतिरादित्य सिंधिया तो अब कांग्रेस में ही नहीं रहे, उनकी ये गत कर दी नाम उछलने के बाद, और Sachin Pilot deputy chief minister भी नहीं रहे। और अब हालत ये है कि राहुल गांधी अगर राजस्थान जाते हैं, रैली करते हैं, तो राहुल गांधी के अगल बगल भी उनको कुर्सी पर नहीं बैठने दिया जाता, तीन चार कुर्सी छोड़ करके सचिन पायलट को बैठाया जाता है।
तो कथनी और करनी में कितना बड़ा अंतर है इस परिवार की कि आप दिखावे के लिए कहेंगे कि मैं नैतिकता आधार पर इस्तीफा दे रहा हूं अध्यक्ष पद से, और अब गांधी परिवार के बाहर के किसी को आप अध्यक्ष बनाइए, हम उसको सपोर्ट करेंगे। उस समय भी बड़ी मजाक उड़ी थी कि कोई कठपुतली मनमोहन सिंह जैसा अगर पीसी एआईसीसी का प्रेसिडेंट बन भी गया तो कठपुतली की तरह ही रहेगा वो, दस बार दस जनपद के चक्कर लगाएगा हर फैसले से पहले, भाषण भी यही जाकर के देंगे, दूसरों को बनने नहीं देंगे। तो इस तरीके से ये परिवार एक्सपोज नहीं हो रहा है, अपनी विश्वसनीयता नहीं खो रहा है, और ऐसे ऐसे मुद्दे ये लोग उछालते हैं, झूठ बोलते हैं सरेआम। मतलब और कितना इसको रसातल में लेकर के जाएंगे, क्योंकि विश्वसनीयता लीडरशिप की भी, पार्टी की भी इन्होंने करीब करीब शून्य कर दी है।
बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, महाराष्ट्र में भी विधानसभा का चुनाव हुआ तो एक दिन आ गए, दो मीटिंग ले ले गए, निकल गए, दूसरा कोई दिल्ली से आया नहीं। महाराष्ट्र में जो कुछ चवालीस लोग चुनकर आए वो अपने बलबूते पर आए, लेकिन जब लीडर का चुनाव आता है तब ये पहुंच जाते हैं।
जी जी।
तो इन्होंने तो रसातल में क्या बोलेंगे आप, पार्टी को खत्म ही कर दिया। और उनका मानना ठीक है कि भाई अगर करना है तो देखो, गुलाम जो होते, अब देखिए कल परसों गुलाम नबी आजाद तो रिटायर हो गए,
जी जी।
तो मैंने पहले ही उस पर भाष्य किया था, जिस दिन हुआ उस पर मैंने वीडियो डाला था कि नए गुलाम का शोध शुरू हो जाएगा,
<laughs>
यानी रिटायर होने वाले थे उसके पहले दिन एक दिन मैंने वीडियो डाला था। तो मैंने खड़गे का नाम बोला था कि आनंद शर्मा ये बुद्धिमान है, उनको एक्सपीरियंस अच्छा है, लेकिन उनको नहीं किया जाएगा, वो ब्लैकलिस्टेड है, क्योंकि वैक्सीन के बारे में उन्होंने मोदी का सराहना की थी, मोदी की।
अच्छा अच्छा।
तो ये मोदी, हाँ, तेईस नेताओं में, और वैक्सीन के बारे में उन्होंने मोदी के लिए अच्छा कुछ बोला था।
और तेईस नेताओं में, तेईस नेताओं में भी शामिल थे। जी जी।
तो फिर रहता कौन है? तो शायद आ, खड़गे।
<laughs>
अब ये खड़गे नाम मैंने कहाँ से निकाला? मैं तो घर में बैठा हूँ, दिल्ली में भी नहीं हूँ, महाराष्ट्र में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में नहीं जाता, मुंबई में घर में ही बैठा रहता हूँ, तो मैंने खड़गे नाम कहाँ से निकाला?
जी जी।
अब तो खड़गे हो गए।
बिल्कुल।
तो खड़गे की क्षमता देखी जाती है। पहले तो खड़गे अच्छी हिंदी नहीं बोल सकते, उनकी राजनीति की समझ कम है, तो इसलिए इनकी क्षमता बन जाती।
<chuckles> बिल्कुल।
अब देखिए लास्ट टाइम खड़गे लोकसभा के नेता थे, अब उनके जगह अधीर रंजन चौधरी को लाया, वो हिंदी अच्छी नहीं बोल सकते और बहुत बहुत ही बेतुका बात कर लेते, तो उनको बिठा दिया।
<laughs> <laughs>
तो क्षमता क्या, मनीष तिवारी या शशि थरूर भी बन सकते थे, वो पॉइंट टू पॉइंट बोलेंगे, पार्लियामेंट्री लैंग्वेज में बात करेंगे।
बिल्कुल। जी।
लेकिन अगर ये ठीक ढंग से बात करे और शाइनिंग हो जाए तो राहुल गांधी फीके पड़ जाएँगे ना।
हाँ, इसलिए किसी योग्य आदमी को
अब देखिए ज्योतिरादित्य सिंधिया डेप्यूटी लीडर थे, उनकी चमक जो थी वो इतनी बड़ी थी, उनको चीफ मिनिस्टर बनाया नहीं गया। तो कारण ये भी है कि ये बहुत चमकते थे, टू द पॉइंट बात करते थे। जो आपने सचिन पायलट के बारे में बोला वही तो ज्योतिरादित्य के बारे में भी है ना।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ये अपनी अकल से क्यों बात करते हैं? प्रॉब्लम ये है। अरे हमारे मराठी में एक बढ़िया राम नगरकर नाम के सरकास्टिक लिखने वाले थे, उन्होंने एक आइडिया निकाले, उस पर एक ड्रामा उस वक्त सेवेंटीज में बहुत चला था, कथा अकले के कांद्याची, कांदा मीन्स प्याज होता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो, तो उसमें एक ऐसा मजा मजाक किया था कि एक आदमी का दिमाग थोड़ा गड़बड़ होता है, इसलिए ऑपरेशन करते, तो डॉक्टर को पूछा तो वो कुछ भी कर लेता है।
<clears throat> जी, जी।
तो डॉक्टर तो हमारे यहाँ बोलते तू मोटा अकलेचा कांदा है, इसका मतलब तू बड़े अकल वाला है, ऐसा उपरोध से बोलते हैं, तो ये प्याज की बात निकल आती।
जी, जी।
तो वो डॉक्टर बोलता है कि ऑपरेशन किया तो क्या किया, और उसके अकल का जो प्याज था उसमें से एक छिलका निकाल दिया।
जी। जी।
दूसरा ऑपरेशन होता है, फिर कुछ गड़बड़ होती है, दूसरा एक छिलका निकाल दिया। तो आखिर में बोलते हैं कि अब उस उसमें कुछ बचा ही नहीं है, प्याज है ही नहीं उसके मगज में। तो बोलते बढ़िया, इसको तो चीफ मिनिस्टर बनाना चाहिए।
<laughs>
तो कांग्रेस में आजकल वैसे आदमी को लीडर बना देते, पहले चेक करते वो अपनी अकल से बात नहीं करेगा, अपनी बुद्धि इस्तेमाल नहीं करेगा, वो चेक किया जाता है।
बिल्कुल।
और दूसरा वो अच्छा प्रेजेंटेशन भी नहीं करेगा, वो देखा जाता है।
जी, जी।
तो इसलिए खड़गे ये नाम मैंने निकाला था, वो इस कारण निकाला था कि भाई प-, संसद में ये ढंग से बात भी नहीं रख पाएँगे, इसलिए उनको लीडर कर। और गुलाम नबी आजाद को एक्सटेंशन इसी कारण नहीं दिया गया कि ये जी ट्वेंटी थ्री या पत्र लिखने वाले जो है वो तो बात अलग है, लेकिन वो खुद की अकल से बात करते, वो प्रॉब्लम।
जी, जी। सही कह रहे हैं। बिल्कुल।
तो ये तो होता रहता है ना, जहाँ, अ, इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होता है तो उसका ये परिणाम होता है। तो कांग्रेस में ऐसे किसी को आगे नहीं। अब देखिए बाकी की बात छोड़ दो, इनसे थोड़ी तो अच्छी प्रियंका काम कर सकती है, इसलिए तो उसको बाजू में रखा गया है ना कि अगर वो अपनी अकल से बात करे तो राहुल से अच्छी बात करेगी, इसीलिए तो उनको आगे नहीं लाया जा रहा।
जी जी जी।
तो कांग्रेस में जिसको क्षमता बोलते हैं उसकी डेफिनेशन आप समझ ले तो आपको ये राजनीति समझ आती है। और मैं तो समझने की कोशिश करता हूँ।
जी जी। भाऊ बहुत बहुत धन्यवाद, आप जुड़े और कई दिन बाद जुड़े, बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे थे, पर कोशिश करेंगे इतनी देर ना हो।
हाँ हाँ हाँ, वो क्या करें, हम तो कुछ बात में तो हम लंगड़े होते हैं, क्योंकि इंटरनेट पर हम
<laughs> जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
डिपेंडेंट रहते हैं कि ये इंटरनेट टूट जाता है तो क्या करें, तो ठीक है, लेकिन उससे एडजस्ट होना कोशिश कर, बिल्कुल
जी जी जी। पर कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे कि जल्दी फिर जुड़ें। बहुत बहुत धन्यवाद भाऊ, नमस्कार।
ठीक।